Hello friends, welcome to soft touch knitting channel. Friends, आज मैं दो रंगों का प्यारा सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आगे की तरफ से ये डिज़ाइन आपको ऐसा दिखेगा और पीछे की तरफ से ये डिज़ाइन आपको ऐसा दिखेगा। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें चाहिए टू के मल्टीपल फंदे, यानी कि इसमें दो दो के हिसाब से फंदे डालने हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगे तो इसको लाइक करना और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन कैसे डलता है इसको डालना अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहले डिज़ाइन की फर्स्ट रो, डिज़ाइन की फर्स्ट रो उल्टी तरफ से शुरू होगी। तो क्या करेंगे, पहला फंदा ऐसे ही आएगा। ये फंदा फ्रेंड्स हमने ऐसे ही लेना है, यहाँ भी और यहाँ लास्ट में भी, क्योंकि ये फंदा जो होता है ये सिलने के लिए होता है। आगे इस फंदे में हम कलर चेंज करेंगे। तो क्या करेंगे, दूसरा कलर लगाएंगे। आप कोई भी कलर लगा सकते हैं जैसा आपको पसंद है। ये उल्टा फंदा, अगला भी उल्टा ही लेंगे। दो फंदों का डिज़ाइन बताया मैंने आपको, तो अगला भी ये उल्टा ही आएगा। आगे दो फंदे फिर से उल्टे, लेकिन इस वाले कलर से जिससे आप बॉर्डर बनाएंगे वो वाला कलर लगेगा यहाँ पे। ये दो फंदे फिर से उल्टे, एक और ये दो। आगे फिर से दो फंदे इस वाले कलर के, एक और ये दो। आगे ये वाला कलर आएगा, एक और ये दो। आगे रेड कलर लगा रही हूँ मैं आगे, एक और ये दो। आगे फिर से ग्रे, एक दो। आगे रेड, एक और ये दो। आगे फिर से ग्रे कलर, दो फंदे, एक और ये दो। और लास्ट वाला फंदा भी उल्टा ही सिलने के लिए है, इसलिए हमने यहाँ पे इसको एक्स्ट्रा रखा हुआ है। पहली रो डिज़ाइन की हमारी कंप्लीट हो गई है। अब दूसरी रो, दूसरी रो में क्या करेंगे, ये तो ऐसे ही आएगा। आगे दो फंदे हमारे सीधे आएंगे, एक और ये दो। आगे ये जहाँ पे ये कलर चेंज हुआ है वहाँ क्या करेंगे हम, ये जो धागा है इसको पहले हम ऐसे अपनी तरफ करेंगे और ये जो दो फंदे हैं इनको हम उल्टा लेंगे। ये ऐसे एक और ये दो उल्टे ले लिए। धागे को ऐसे आगे किया और आगे के ये जो दो फंदे हैं इनको हम सीधा लेंगे, इसी कलर से लेंगे, एक और ये दो। फिर से धागा चेंज होगा, ये ऐसे इसको अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हमारे ये उल्टे आएंगे, एक और ये दो। धागा आगे किया, फिर से ये दो फंदे सीधे आएंगे ग्रे कलर की ऊन से, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ करेंगे फिर से और दो फंदे हमारे ये उल्टे आएंगे, एक और ये दो। धागा आगे करेंगे, दो फंदे सीधे, कलर चेंज होगा, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हमारे अब उल्टे आएंगे, एक और ये दो। धागा आगे किया और लास्ट वाला फंदा हमारा सिलने के लिए है तो ये सीधा आएगा। फ्रेंड्स सेकंड रो भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब third row, friends third row में थोड़ा सा चेंज होगा, तो क्या करेंगे, ये तो ऐसे ही आएगा। अब ये जो रेड वाला धागा है, यानी कि जो भी आप धागा लगा रहे हैं इसको रेड कलर से नहीं बुनना है, यानी कि जो भी आप कलर लगा रहे हैं उससे नहीं बुनना है, दूसरे वाला कलर आएगा इसके ऊपर और इसको हम उल्टा ही बुनेंगे। दो फंदे हमारे ये उल्टे आए। आगे ये जो ग्रे कलर यहाँ पे लगाया है इसके ऊपर अब हमारा रेड कलर आएगा, यानी कि इसमें रेड एक और ये दो। आगे फिर से ग्रे कलर आएगा, जहाँ पे रेड है वहाँ पे अब हम ग्रे कलर लगा रहे हैं, एक और ये दो। आगे रेड कलर एक और ये दो। आगे यहाँ पे कलर चेंज होगा, एक और ये दो। यहाँ पे भी कलर चेंज होगा, यानी कि दो दो फंदों के बाद फ्रेंड्स कलर जो है ये उल्टी रो में चेंज होगा। उल्टी रो वैसे तो फ्रेंड्स पूरी उल्टी ही जाएगी, लेकिन कलर जो है ये चेंज होगा। आगे रेड, ग्रे के ऊपर रेड ऐसे, और लास्ट वाला सिलने के लिए है तो ये ग्रे ही आएगा ऐसे। तीन रो हमारी डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई हैं। आगे फ्रेंड्स डिज़ाइन की चौथी रो आएगी, ये तो ऐसे ही आएगा। आगे ये दो फंदे जो दिख रहे हैं इनको हम उल्टा लेंगे रेड कलर की ऊन से। पहले हम धागे को ऐसे अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे हमारे उल्टे आएंगे ऐसे, एक और ये दो। धागा ऐसे आगे जाएगा। आगे ये दो फंदे हमारे अब सीधे आएंगे ऐसे, एक और ये दो। धागे को फिर से अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे ये जो दिख रहे हैं फ्रेंड्स आपको ये ये हमारे अब उल्टे आएंगे, एक और ये दो। धागा आगे किया, दो फंदे फ्रेंड्स आगे हमारे सीधे आएंगे, एक और ये दो। धागा हम अपनी तरफ करेंगे, दूसरे वाला धागा ऐसे। अब ये दो फंदे हमारे उल्टे आएंगे, एक और ये दो। धागा आगे किया, दो फंदे सीधे, कलर चेंज करके एक और ये दो। धागा अपनी तरफ किया, दो फंदे हमारे उल्टे, एक और ये दो। धागा आगे किया, दो फंदे हमारे सीधे, एक और ये दो, और लास्ट वाला भी सीधा। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं चार रो डालने के बाद हमारे पास ऐसा डिज़ाइन बनके आएगा। आगे फ्रेंड्स पांचवी रो हम वैसे ही डालेंगे जैसे हमने यहाँ शुरू किया, फर्स्ट रो डाली वैसे हमारी फिफ्थ रो आएगी, और जैसे फ्रेंड्स हमारी सेकंड रो आई वैसे हमारी सिक्स्थ रो आएगी, और आगे फ्रेंड्स जैसे हमारी थर्ड रो आई वैसे ही सेवन्थ रो आएगी, और जैसे फ्रेंड्स हमारी फोर्थ रो आई वैसे ही हमारी एट्थ रो आएगी। आपने इन्हीं चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है और आपके सामने ऐसा सुंदर सा ब्यूटीफुल सा पैटर्न जो है वो बनके तैयार हो जाएगा।
Thank you.